हेलो फ्रेंद्स वेल्केम बैक टूस्वितारों सोईगार आज बना रही हूं कच्छे केले की मटन जैसे सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है एक नम बिल्कुल मटन जैसे रगती है चलिए बनाते हैं तो इसके लिए मैंने कच्छा केला लिया है आप अपनी कॉंटिटी की सा इससे हल्का मोटा बने दे इसी तरीके से मैंने सारे केलिए को का त्लिया आप केलिए को और ये में करहें सेरा कर दोंगे और इसमें केला य़ण कराई में चुटे लाल मिर्च एंड जीरा और इसे पकनी दूगी बाद इसमें एड कर दूंगी कटिवी हरी मिर्च यहाँ पर मैंने मिर्च को छुटे डुक्रेम कट कर लिया था, इसे के साथ मैं एट कर दूँँ कटीवी प्याज, प्याज की मातरा थोड़ी जादा ले, यह लिए के सबजी के नुसर प्याज ले, प्याज को मैंने बारिक से कट कर लिया था, तो आब इसे मैं गोल्डन होने लाल मिर्च पाउडर, एंड स्वाद अनुसर नमक, और इसमें थोड़ा सा पानी एट कर दूँगी ताकि मसाली अच्छे से भून जाए और जले नहीं, तो यहाँ पे मैंने पानी एट कर दिया और इसे मिक्स कर लूँगी, और इसे अच्छे से भूनना है, और मसाली को ब होनुगी, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगए तो प्लीज मेरी वीडियो को सपूर्ट कीजिए, और लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूले, यहाँ पे मैंने केला और मसाली को अच्छे से भून लिया है, तो आब इसमें पानी एट कर दूँगी, पानी आप सब सबजी में ग्रेवी कनुसारी पानी एट करें, क्योंकि केला फ्राइ करते समय ही आधी पक जाती है, तो यहाँ पे मैंने पानी एट कर दिया और इसे कबर करके अच्छे से पका लूँगी, यहाँ पे मैंने कबर कर दिया है, फिर से थोरी दिर बाद चेक करूँगी तो सब सबजी की ग्रेवी बहुत ही अच्छी हो गई है, और केला भी अच्छी से पक गया है, तो गैस आफ कर दूँगी, तो रेडी है, केले की मतन जैसी सबजी बहुत ही टीस्टी सबजी बनती है, इसी आप रोटी चावल दोडू के साथ खा सकते हैं, अगर आपको मेरी करकी बेल नोटिफिकेसन अन कर दें, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट डूएमें, तो तिक लिए बाई फ्रिंट्स एंटी केर,